नमस्कार दोस्तों, देखिए जो glycolysis एक प्रोसेस है, ये कॉम्प्लेक्स केमिकल प्रोसेस है। कई सारे अलग अलग केमिकल स्टेप में या कल केमिकल जो रिएक्शन है कंप्लीट होता है, यानी कि एक स्टेप में कंप्लीट नहीं होता है। इसको होने के लिए कई सारे स्टेप चाहिए होता है, या अलग अलग स्टेज अलग अलग फेज़ के नाम से इसको हम जानते हैं। तो उसी में का पहला फेज़ है जो glycolysis का है, उसका investment phase. यानी आज हम investment phase के बारे में समझेंगे कि glycolysis का investment phase क्या है और ये कैसे कंप्लीट होता है, इसके अंदर कौन-कौन से एंजाइम और कौन-कौन से प्रोडक्ट और कौन-कौन से रिएक्टेंट यूज किए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए ये glycolysis का investment phase है, इसको कंप्लीट होने के लिए दो ATP की ज़रूरत पड़ती है और वो हम देखेंगे कि दो ATP वो कहाँ-कहाँ से निकल के आता है, उस चीज़ को समझते हैं। पहला फेज़ का नाम है, ये जो investment phase है ये फर्दर ये तीन फेज़ में कंप्लीट होता है। पहले फेज़ का नाम है ग्लूकोज प्लस ATP, यानी इस रिएक्शंस के थ्रू glucose-6-phosphate बनता है प्लस ADP बनता है। दूसरा फेज़ में glucose-6-phosphatase ये कन्वर्ट हो जाता है फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट में, और तीसरे फेज़ में जो फ्रक्टोज है ये फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट, फॉस्फेट प्लस ATP मिलके fructose 1 6 bis phosphate plus ADP बनाता है। तो इस तरह के इसमें तीन केमिकल रिएक्शन होते हैं और इन तीन केमिकल रिएक्शन तीन स्टेप में होते हैं और ये तीनों स्टेप एक साथ मिलके या तीनों केमिकल रिएक्शन एक साथ मिलके investment phase बनाते हैं या कंप्लीट करते हैं। जो पहला फेज़ है ग्लूकोज प्लस ATP, यानी ग्लूकोज ATP के साथ बाइंड करता है तो glucose-6-phosphate प्लस ADP का फॉर्मेशन करता है और इसी चीज़ को हम बोलते हैं फॉस्फोराइलेशन ऑफ ग्लूकोज। ठीक है, यही है। इसके अंदर जो एंजाइम यूज़ होते हैं, जो इस इस केमिकल रिएक्शंस को प्रोड्यूस कराने के लिए यहाँ पे जो एंजाइम चाहिए होता है, वो पहला एंजाइम है हेक्सोकाइनेज। हेक्सोकाइनेज है, ये क्या करता है, कैटलाइज करता है एडिशन ऑफ फॉस्फेट। जो ये फॉस्फेट जो ऐड हुआ है इसके अंदर, ये फॉस्फेट को कैटलाइज करता है फ्रॉम ATP टू ग्लूकोज। ये ATP से ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। It works on hexose sugar too, ये हेक्सोज शुगर के ऊपर भी काम करता है। इसमें इंटरमीडिएट क्या क्या बनता है, इंटरमीडिएट कहने का मतलब है जो बीच में बन जाता है, कई रिएक्शंस के बीच में जो बनते हैं, तो उसमें एक मैग्नीशियम आयन का फॉर्मेशन हो जाता है। Is required as a cofactor in the substrate the true phosphate phospho phosphorylating agent is magnesium ATP two minus, यानी कि ये मैग्नीशियम टू प्लस आयन ये इंटरमीडिएट के किसी के थ्रू ये, आ, ये बनता है, ये एम जी M G two plus ion बनता है M G A T P two minus के हेल्प से। First A T P comes from air, और इसी रिएक्शंस के रिजल्ट में पहला ATP निकल के आता है। दूसरा फेज का नाम है glucose-6-phosphate। जब ये glucose-6-phosphate के साथ रिएक्ट करता है तो ये फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन करता है और ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन है और ये कैटलाइज होता है जिस एंजाइम से, उसका नाम है फॉस्फोहेक्सोज आइसोमरेज। ठीक है, changing a hexose to a ketose, यानी ये हेक्सोज से कीटोज में कन्वर्ट हो जाता है। तीसरा केमिकल रिएक्शन जो इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं उसका है वो फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट प्लस ATP के मदद से यह fructose one six bis phosphate plus ADP का फॉर्मेशन करता है और एक ATP यहाँ से भी रिलीज होता है। और इसके अंदर जो एंजाइम यूज होते हैं जो कैटलाइज करने के लिए वो फॉस्फो, फॉस्फो, फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज करके एक एंजाइम है जिसको पी एफ के के नाम से जानते हैं। इस एंजाइम की मदद से ये रिएक्शंस कंप्लीट होते हैं। और इस दू-, जो दूसरा ATP है, जो सेकेंड ATP, ये थर्ड वाले स्टेप से निकल के आता है, थर्ड वाले रिएक्शन से निकल के आता है और दिस इज़ इरिवर्सिबल रिएक्शन, यानी कि ये रिवर्स बैक में नहीं होता। तो इस तरह से investment phase मेनली तीन रिएक्शंस के मदद से होता है। ये कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जी। पहला में ग्लूकोज प्लस ATP मिला के glucose-6-phosphate का फॉर्मेशन प्लस ADP का बनाता है। दूसरे फेज में और इसमें ATP एक निकलता है यहाँ से। दूसरे फेज में glucose six phosphate, fructose six phosphate में कन्वर्ट हो जाता है और तीसरे में fructose six phosphate plus ATP मिला के फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में glycolysis के अगले स्टेप को लेके या अगले स्टेज को लेके। तब तक के लिए शुक्रिया।